हलो बच्चो सान चैप्टर क्लास 9 में पढ़ के आयो मेंसुरेशन सारे फॉर्मुले कभी याद नहीं है तो पहले सारे फॉर्मुले रिवाइस करा दूगा उसके बाद इस चैप्टर पे चलीए उसके बाद इस चैप्टर पे चलीए एक ओवर्वी देने के लिए एरिया और वॉल्यूम और कॉंबिनेशन ऑफ सॉलिड मतलब मैं कमबाइन करूँगा एक सिलेंडर ले लूँगा दो हैमिस्वेर ले लूँगा सबको जॉइन करके एक कोई नया फिगर आप्टेन करके सरफे सेरिया और वॉल्यूम उस फिगर का तुमसे पूछूँगा करना कुछ नहीं है वॉल्यूम में तो सब चीज़े बहुत आसान है कभी में एक सिलेंडर लेके दो हमिस्वेर को लगा दू तो एक क्या बन जाता है देखो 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 विजुलाइज करो हर चीज को ये प्यारा सा टेंकर आप लोगों के सामने मैंने बनाया ह क्या है ये क्या है ये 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 टेंकर को देखोगे तो इसमें एक सिलेंडर है उसके दोनों कोनों पर दो हमिस्वेर लगे हैं अब यार सिलेंडर का हमको वॉल्यूम निकालना आता है दाट इस पाई आर स्कूर एच दो हमिस्वेर है तो टू टाइम्स वॉल्यूम आफ हमिस को और अच्छे से समझने के लिए इसको ऐसे ब्रेक कर लिया यह टेंकर था यह टेंकर में एक सिलेंडर है दो हेमिस्वियर है इस तरीके से यह हो गया अब तुम से पूछेगा या तो इसका surface एरिया निकालो या तो इसका volume निकालो ये दो ही चीज़े ये chapter पूछेगा और इस chapter में कोई concept नहीं है केवल क्या है फॉर्मुले है और फॉर्मुले एक बार दिमाग में बैठ गया है वो कैसे बैठेंगे जब तुम कुशनों की practice करो तो अपने आप फॉर्मुले याद नहीं करने पड़ेंगे अपने दिमाग में इंसर्ट हो जाएंगे और फिर कभी नहीं भूलोगे और कभी गलत भी नहीं करोगे अब यहां पे cylinder है कभी मैं पहले surface एरिया की बात करूँ तो surface एरिया का calculation थोड़ा सा tough हो जाता है क्योंकि उसमें सोचना रहता है पर मेरे प्यारे बच्चे तो सोचने में expert है क्योंकि उनको visualize हो रहा है यह diagram जैसे इस tank को देखे तो एक cylinder है दो हमिस्वियर है अब दो हमिस्वियर है यह वाला जो हमिस्वियर है कभी मैं surface एरिया की बात करूँ मैं किसकी बात कर रहा हूँ बच्चा surface area की मैं किसकी बात कर रहा हूँ surface area की मैं बोल रहा हूँ इस tank का कभी surface area निकालना है तो जहां पे भी अपन figure को join कर रहे है यहां पे देखो दो join point है एक यह joining point है एक यह joining point है मतलब जो दो base है cylinder के दो base है जो दोनों base cylinder के क्या होते circular वहां पे अपन ने दो हमिस्वियर लगा दी है तो दो joining है वो जो joining वाले दो circle है उसके area को include नहीं करेंगे को कि वो joining में खतम हो गए तो जब इसका surface area पूछ रहे हैं तो basically अपना diagram कैसा बनेगा अपना diagram कुछ ऐसा बनेगा कि एक cylinder है उस पे दो हमिस्वियर लगे हैं माफी चाहूंगा drawing के लिए क्योंकि नीचे diagram बनावा है है ना मैं पहले से बना के लाया क्योंकि मुझे पता था मुझे सही से बनेगा नहीं है ना तब यहां पे जब इसके surface area की बात करेंगे तो क्या करेंगे इसका curved surface area ले लेंगे इसका भी curved surface area ले लेंगे और इसका भी curved surface area ले लेंगे अब तुम बोलोगे sir curved surface area क्या होता है मेरे प्यारे बच्चो 9th में पढ़के आयो curved surface area cylinder का क्या होता है that is 2 pi r h curved surface area hemisphere का क्या होता है 2 pi r square curved surface area ये वाले hemisphere का क्या होता है 2 pi r square क्यों curved surface area लिया cylinder के total surface area में ये वाली उपर की भी प्लेट आजाती और नीचे का बेस भी आजाता है सिलेंडर का मतलब ये वाला बेस और ये वाला ध्यान से देख लेना ये दोनों चीज हमने नहीं ली क्योंकि वहाँ पे जॉइन हो गया जॉइन हो गया तो जब सर्फेस एरिया की बात करते हैं तो केबल वो portion लेते हैं कि कितना area ये occupy करेगा कितना area ये घेरेगा तो बहार के area की बात करेंगे तो बहार curved surface area आएगा और इसका curved surface area आएगा जॉइनिंग तो अंदर चली गई तो अंदर की बात तो करेंगे नहीं है ना तो वो तो खतम हो जाएगा तो ये curved surface area से ये इसका surface area आ गया volume तो तुमको volume का calculation तो बहुत easy है ये tank कैसे बना 2 hemisphere और एक cylinder की help से तो करना कुछ नहीं है volume of cylinder plus 2 times volume of hemisphere volume of cylinder कितना है that is pi r square h plus 2 times volume of hemisphere कितना है that is 2 by 3 pi r cube formula याद कर लेना अभी में revise करा दूंगा घबराने का नहीं है केवल मुस्कुराने का है एक बात यहां पर समझी कि surface area के calculation में कुछ चीज़े खतम हो जाती है मैं ऐसे directly हम नहीं कर सकते थे कि surface area of hemisphere 1 that is 3 pi r square इसका भी surface area टोटल की बात कर रहें तो 3 pi r square होता है और इसका pi r square मतलब 2 pi r square और 2 pi r h total की बात करेंगे तो इसका होता है 2 pi r square plus 2 pi r h पर तुमने देखा कि यह जो डिस्क है अंदर की यह तो neglect हो जाएगे क्योंकि वो join हो गया feel लो feel लो इस tank के थ्रू इस tank के थ्रू feel लो कि आप जो surface area है वो तो भार-भार की होता है है ना जो भार-भार का area है वही निकालना है तो भार-भार का area मतलब जो tank पर color किया जाता है ना color वाला portion भाई जो भी टेंक कर यह yellow color मैंने जो किया yellow orange color मैंने नहीं मतलब यह diagram में जो किया है वो area होता है और volume क्या होता है जो इसके अंदर fill होगा capacity तो यह terminology को समझो कि volume होता क्या है उसका feel लो और उसके बाद देमाग में अपने आप चीजे चमकने लग जाएगी I hope यह बात समझ में तो यह जो color हुआ portion है कभी भी tank करके अंदर color तो नहीं होगा है ना तो भार का जो colored portion है यह हमने निकाला that is curved surface area of this cylinder plus curved surface area of this hemisphere plus curved surface area of this hemisphere और volume में directly हमने टीनो volume को volume of hemisphere 1 plus volume of cylinder plus volume of hemisphere number two यह दोनों identical है इसलिए same volume ही आएगा तो I hope यह बात समझ मागी दो hemisphere मिलके एक hemisphere बन जाएगा तो 4 by 3 pi rqb final answer आएगा तो यह बात मेरे ख्याल से सब को चमकी होगी सब को चमकी होगी एक और प्यारा example एक तो वो आपन बड़े बड़े में जो टोपी पहनते है वो टोपी है उसके नीचे एक hemisphere wall है एक कटोरी है दोनों को combine कर दिया दोनों को combine कर दिया यह figure obtain हो गया जब surface area की बात होगी तो मेरे प्यारे बच्चों क्या लिखोगे formula curved surface area of this cone क्योंकि total में यह वाला जो है यह वाला जो portion है जो मैंने काला कर रखा है यह वाला portion यह वाले portion को नहीं लेना है क्योंकि यह तो joining के वक्त अंधर की तरफ चला जाएगा तो यह area होगा नहीं area की बात करें मतलब उपर से जो color करोगे यह नीला color तुमको दिख रहा हो तो यह color मैंने जहां किया है कभी वो area की बात करूँगा मतलब इसकी total surface area की मैं बात करूँ तो वो क्या होगा curved surface area of cone that is pi rl plus curved surface area of hemisphere 2pi r square volume की बात करेंगे तो directly volume of cone plus volume of hemisphere volume में नहीं सोचना है volume में जो जो figure को combine कर रहे है सीधे उनका volume add कर लेंगे मेरे ख्याल से यह बात सब को चमकी होगी यह note आपने पढ़ लिया होगा कि एक और situation ली है है ना तो यह तो आपको notes में मिली जाएगा बढ़ते हैं आगे it may be noted that in calculating the surface area हमने जब surface area calculate किया तो we have not added the surface area of two joinings जहां पर हमने join किया उस वाले area को हमने calculate नहीं किया because some part of the surface area disappeared जब तुम solido को join करोगे तो कुछ part उसका disappear हो जाता है तो वो area में क्यों लूंगा इसलिए मैंने बोला था area में सोचना है फर volume में we are directly adding up but when we are calculating the volume the volume of the solid formed by joining two bodies will actually be the sum of the volume of the solids जिन से वो volume मत पूरा completely जो solid बनाए जिन भी element से उनके directly volume को add up करोगे तो net volume तुमारा निकल जाएगा यह बहुत important note है और बहुत अराम से मैंने इसको समझाया बस यही है तुमारी पहली exercise में अब तुम सारे question में मचा दोगे concept में बस इतना ही था formula फटा बट revise करा देता हूं cuboid यह दिखावा होगा cuboid cuboid सबने देखा है मैं जिस कमरे में खड़ा हूं यह भी एक cuboid है मतलब जिसका base कभी rectangle है है ना तो वो एक cuboidal shape है 3D में rectangle को कर लो तो cuboid निकल के आ जाएगा यह box तुमको दिख रहा है तुमने duster देखा है यह सब example है cuboid के तुमने इसमें अपने को देखो क्या-क्या पढ़ना है lateral surface area total surface area और volume तो lateral surface area मतलब चारो wall का area तो चारो wall का area तुमको सीधे याद रखने का तरीका यह यहां पर सारे लिखे वें L से में एक और बार लिख दता हूँ 2 times L plus B into H ओके फिर total surface area में सारा आ जाएगा 2 times LB plus BH और plus HL 2 times LB plus BH plus HL और volume की में बात करूँ तो वो तो होता है L into B into H अब यार इसके diagonal क्या होती है मेरे को comment करके बताना कि diagonal of cuboid क्या होती है एक question कराऊंगा diagonal of cuboid imagine करो कि diagonal क्या होती है यह वाला जो corner है एक corner से सामने उपर की तरफ जो corner है room का वहां से join करोगे वो line उसकी length क्या होगी that will be the diagonal of the cuboid तो वो length क्या होती है लिख लो मेरे क्याल से मेरे प्यारे बच्चों ने comment कर दिया होगा diagonal जो होती है इसकी cuboid की जब मैं इसको यह वाले point को इस वाले point के साथ जोड़ दूँ यह वाले point को इस वाले point के साथ जोड़ दू so this will be my diagonal यह मैं वोलू इसको मैंने यह बाहर की तरफ है बाहर वाले को अंदर की तरफ ऐसे join कर दिया तो यह वाली length कितनी होती है that will be under root of under root of l square plus b square plus h square under root of l square plus b square plus h square लिख लेना diagonal of cuboid is under root of l square plus b square plus h square ठीक है मेरे क्याल से यहां पर cuboid में मेरे को इतनी बाते तुमको बता लीती सब आती है तुम लोगों को lateral surface area मतलब मैं area of four wall की बात कर रहा हूं ओके four wall की बात कर रहा हूं तो यह b into h b into h यह l into h l into h ओके तो h common निकल गया l plus b हो गया two times हो जाएगा क्योंकि आमने सामने double double same figure है चमक गया बढ़ते हैं आगे cube में l बराबर b बराबर h हो जाएगा सारे formula अपने आप तुम्हारे निकल के आ जाएगे diagonal of cube क्या होगी जब l बराबर b बराबर h हो जाएगा तो वो root three times side हो जाएगी है ना तो इसके सारे formula बही जब सब side a मानी तो lateral surface area क्या होगा बही a square यह वाली right wall का a square left wall का a square back wall का जहां पर smart board लगाए a square सामने वाली का जहां camera लगाए a square 4a square हो गया उपर नीचे को add कर दूंगा तो total बन जाएगा that will be 6a square तो lateral surface area will be 4a square total surface area will be 6a square और volume तो capacity है कि यार इस जगा पे मैं कितना भर सकता हूँ पानी या कुछ भी इसकी capacity कितनी है समान भर दू इस कमरे में तो यार वो कितना होगा that will be l into b into h जब तीनों बराबर हो गए l equal to b equal to h तो a cube आ जाता है तो formula सारे दिमाग में चमकने लग गए होंगे याद करने का कुछ नहीं यह field हो यार 3D geometry है यह तो field लेना आनी चाहिए अब cylinder को क्या है इस cylinder दिख रहा है क्या प्यारा 3D diagram आप लोगों के सामने यह cylinder है अब इस cylinder में यह प्यारे से cylinder में हमें क्या क्या अब lateral surface area की जगा curved surface area बोलेंगे curved surface area में यह जो उपर का top है और यह जो नीचे का base है cylinder का top भी circle होता है base भी circular होता है इन दोनों को छोड़के बाकी जितना भी portion है बाकी जितना भी portion है मतलग ये वाला ये वाला ये वाला ये वाला ये वाला ये वाला जो portion है this portion दिख रहा है ये portion होता है curled surface area और इसका formula होता है 2 pi r h total surface area में ये pi r square ये pi r square add हो जाएगा तो 2 pi r h plus 2 pi r square ये बात भी सबको चमक गई बढ़िया तो क्या बना 2 pi r h plus 2 pi r square that is volume sorry जोश में आ गया volume की कहा बात हो गई volume की unit क्या होती है cubic में और surface area की unit क्या होती है square में this is total surface area इसी तरीके से curved surface area को CSA लिखते है CSA में ये 2 pi r square नहीं आएगा तो ये आजएगा 2 pi r h और volume की में बात करूँ तो pi r square h ये दोनों square units में होते है volume वाला cubic unit में होगा कभी radius और height meter में दिये तो meter cube हो जाएगा ये सब चीज़े है क्या मजाग चल रहा है question पर आते है question पर आते है hollow cylinder ये pipe पानी भरा होगा कभी तो pipe देखा होगा है ना तो वो जो हरा pipe motor वाला उसको imagine कर पा रहे हो motor पे जो लगता है बड़ा वाला सा pipe उसकी कुछ thickness होती है तो ये वह ही pipe मैंने एक pipe type का figure ले लिया जिसमें दो radius होगी तो उसके surface area और उसके volume की बात की जारी तो एक बार diagram 3D में देखो ये diagram को 3D में देखो तो जब इसके surface area की बात होगी तो बच्चा कौन सा portion होगा ये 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 वाला portion है ना उपर का सेम नीचे भी ऐसा का ऐसा और curved surface area तो दोनों add up हो जाएंगे अंदर का और बाहर का curved surface area तो दोनों add up हो जाएंगे तो इसका जो area बनेगा वो क्या बनेगा तोटल surface area को इसको निकालने का तरीका देखो ये उपर की कभी में डिस्क का जो shaded portion है मतलब बड़े वाले circle के area में से जब छोटे वाले circle के area को माइनस कर दूंगा तो वो shaded portion आ जाएगा ऐसा कैसा नीचे है तो टू टाइमस 2 pi r square formula बनेगा तो 2 times pi r square minus r square plus curved surface area of बड़ा वाला cylinder 2 pi r h plus curved surface area of छोटा वाला cylinder ये तो टोटल surface area हो गया इस pipe का pipe समझ में आ रहा है न ये अंदर का जो white portion है ये पूरा surface area हो गया चमका गे नहीं यार चमक ना तो चाहिए बच्छा है ना तो ये बात है ये तो टोटल surface area की बात होई curved surface area की मैं बात करूं curved surface area में ये वाला जो portion है ये नहीं आएगा तो 2 pi h का भी common निकल जाए तो r plus r that will be the curved surface area curved surface area curved surface area क्या होगा 2 pi r plus r into h volume तो बहुत easy volume क्या है बड़े वाले cylinder में से छोटे वाले cylinder को माइनस कर देंगे तो basically volume वही volume देखे है इसका इसका volume देखे तो बड़े वाले cylinder में से छोटे वाले cylinder को बड़े वाले cylinder में से volume of outer cylinder minus volume of inner cylinder will give you the volume will give you the volume है ना तो ये hollow cylinder की कहानी होगई this is the case of hollow cylinder outer surface area की बात कर रहा है क्यार ये inner वाला जो white portion इसको नहीं लेना है तो 2 pi r h plus उपर का और नीचे का तो 2 pi r square minus r square ये ही लिखा है है ना तो इस तरीके से सारे एक formula को याद नहीं रखना केवल दिमाग में कि किस तरीके से ये formula बन रहे है ठेक है बढ़ते हैं आगे की और इस्पियर की बात करो बच्छा इस्पियर मतलब तुमने फुटबॉल देखी है that is a spherical in shape तो ये इस्पियर की मैं कभी बात कर रहा हूँ तो इस्पियर का volume क्या होता है that is the double of hemisphere hemisphere का होता है 2 by 3 pi r cube sphere का होता है 4 by 3 pi r cube surface area इसमें curved world कुछ नहीं होता है एक ही surface area होता है that will be the total surface area वो होता है 4 pi r square तो दो ही बात इसमें याद रखने TSA that is 4 pi r square or volume that is 4 by 3 pi r cube I hope ये वाली बात आगे होगी है ना hemisphere कटोरी कटोरी है ना बाउल तो इसका बिल्कुल कभी वो याद है तो volume of sphere का आधा तो यह हो जाएगा 2 by 3 pi r cube अब इसमें दोनों area होते है surface area curved वाला मतलग ये वाला portion कभी मैं लू ये वाला portion कभी मैं लू So this will be the curved surface area CSA जो की होता है 2 pi r square और फिर होता है total surface area जिसमें उपर के circle का area भी add up हो जाएगा तो वो होता है 3 pi r square बस इतनी सी बाते थी सारे formula अपने दिमाग में insert हो गए तो बढ़ते हैं आगे की और है ना राइट circular कोन तो देखो राइट circular कोन आइस्क्रीम सभी ने खाई है तो पहले तो curved surface area की बात कर लो तो उसका formula होता है pi r कहां लिका रहे यह लिका पाई rl curved surface area total surface area में यह कौन है तो यह तो curved surface area हो गया उपर का एक circle add कर दो pi r square है ना तो वो total हो जाएगा volume 1 by 3 volume of cylinder that is pi r square h by 3 क्या मजाक हो रहा है सर्ट मचा दिया होगा सभी ने यह अपना हो गया cylinder uh cone this is our cone cone के सारे formula है आप लोगों को याद हो गया होंगे ts मतलब total surface area that is pi rl l होती है slant height h होती है height of the cone और यह होती है radius okay तो pi rl plus pi r square फिर मैं इसी की बात करूं c ऐसे तो वो होता है curved surface area will be pi rl फिर मैं बात करूं volume की 1 by 3 pi r square h यह तो formula हो गए अब मैं आ जाता हूँ सीधे question हो पे formula सारे revise हो गए cube, cuboid, cylinder, cone, sphere, hemisphere सारा clear है चलो सवालों पर आते हैं मचाने के माहूल पर आते हैं पहला सवाल आप लोगों के सामने लिखा है वीडियो को pause करो खुश से attempt करो और जो वो पहला concept बताया था उसको दिमाग में रखो क्या पूछा है 3 cube है सबकी side 5-5 cm दे रखी उनको join कर दिया end of end मतलब इस तरीके से उनकी joining कर दी तो बताना है कि surface area जो resulting solid बनेगा उसका surface area क्या होगा कभी इस resulting solid को देख पा रहे हो इस resulting solid को देख पा रहे हो तो यह क्या बन रहा है यह तो एक cuboid बन रहा है क्यों बच्चा यह तो एक cuboid बन रहा है कभी एक cuboid बन रहा है इसकी length कितनी हो गई? इसकी length कितनी हो गई? यह 5 है यह 5 है यह 5 है 5 5 5 15 यह 5 है यह 5 है मतलब L इसकी हो गई L इसकी हो गई 15 एल इसकी हो गई 15 एल हो गई 15 तो तिट्सरा लिख दो cm…asında v हो गई इसकी पाँच, cm और h हो गई इसकी 5 cm , तो फॉर्मुला कभी मैं लिखूंक किसका क्या निकालना ili surface area तो मैंने तुमको कहा ता surface area निकालने तो surface area क्या qu'क surface area का formula क्या होता है, attacked by Math H plus HL तो 2 times 15 into 5 plus 5 into 5 plus H कितना था बच्चा? 5 L कितना था? 15 ये बना 2 ये बना 75 ये बना 25 ये बना 75 ये बन गया 175 into 2 10 1, 15, 1 350 cm square will be the correct answer अब इसको अब इसी question को कुछ बच्चे कभी 3 cube है और concept को नहीं समझे और 3ों के cube का individual surface area अड़ कर दिया तो गलत आणसर आएगा क्योंकि ये वाला जो एक wall है ये common होगी दोनों की वो खतम हो जाएगी joining वाली है ना तो ये joining वाली खतम हो जाएगी तो ये देखना है कि कितने भाद में rectangle या square बचे तो एक, दो, तीन, चार, पांच चह, साथ, आट, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चाउदा 14 स्क्वेर बचे, है ना, बात समझ पा रहे हो, तो 14 स्क्वेर बचे और 14 स्क्वेर जब बचे हैं तो फीला पा रहा होगा, एक दो तीन चार, पीछे पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, घ्यारा, बारा, तेरा और एक पीछे चबला नहीं आया समझ में देखो में क्या क्या रहा हूँ सरफेस एरिया की बात कर रहें तो एक इदर का सरफेस होगा एक पीछे का होगा एक इदर का होगा एक नीचे का होगा एक इदर का होगा तो यह कितने हो गए एक मतलब देखो यह यह वाला खतम हो गया तो यह 5 हो गए है ना 6 7 8 9 10 11 12 13 14 इस तरीके से में उसको count कर रहा था तो यार 14 हो गए तो यहां से 14 a square बनेगा तो 14 into 25 इधर से भी देखोगे तो 25 350 इस तरीके से सोचना है तो यार जब तुम directly add कर देते 6 a square 6 a square 6 a square 18 a square नहीं होता 14 a square से भी सोच सकते थे that will be 350 और this is also one method तो सवाल को करने के तरीके अलग अलग हो सकते जब फील आ गया तो फिर तो कुछ भी नहीं है केवल दिमाग में चलना है surface area तो हर square को add up कर लिया हर एक square का area क्या होता है a square ऐसे 14 square है तो 14 times a square तो 14 into a square पांच का square करेंगे है 25, 14 into 25, 350 ही आएगा इदर से भी 350 है उधर से भी 350 है किसी भी तरीके से कर सकते हो सबने मच आया होगा अगले सवाल की और मयांक मयंक क्या क्या रहा है यह NCRT का प्रॉब्लम है वो भी NCRT गई था है ना मयंक क्या क्या रहा है कि उसने बनाया बर्ड बात चड़िया को पानी पिलाने के लिए एक बनता है ना गर्मियों में छटों पर रखा जाता है ऐसा एक सिलेंड्रिकल टावर होता है है ना उसमें ऐसी हमिस्फेरिकल बॉल लगी रहती है जिसमें तुम पानी भरते हो ठेक इस तरीके का कोई डाइग्राम होता है है ना इस तरीके का कोई डाइग्राम होता है मयंक made a bird bath for his garden in the shape of cylinder उसने एक cylinder बनाया with a hemispherical depression at one end like cylinder बनाया उसमें hemispherical depression दिया कुछ इस तरीके से okay this is the cylinder और उसमें ऐसा hemispherical depression दिया एक end पे जो height cylinder की वो देदी 1.45 meter उसको मैंने cm में लिख दिया ठीक है कोई दिक्कत नहीं और जो radius है वो भी हमने लिख लिए that is 30 cm क्या कह रहा है total surface area बताना है तो total surface area की बात करें बच्चा तो आएगा देखो बड़ बात है तो नीचे से तो hollow रहेगा तो curved surface area of cylinder आएगा प्लस यह depression दिया और उपर से खुला ही रहेगा पानी कहां से पिएगी नहीं तो चड़िया तो उपर से खुला है तो यह hemispherical depression का यह curved surface area आएगा और curved surface area cylinder का आएगा यह पूछ क्या रहे है total surface area किसका bird बात का तो मेरे प्यारे बच्चो क्या होगा curved surface area नीचे से तो hollow रहेगा ना and is basically तो नीचे से hollow था तो यह basically क्या हो गया curved surface area cylinder का that is लिख दो CSA of cylinder plus plus CSA of hemisphere है ना तो CSA cylinder का होता है 2 pi r h और CSA hemisphere का होता है 2 pi r square 2 pi r को common निकालते हैं तो 2 into 22 upon 7 into r r कितना है 30 और यह हो गया h plus r 145 plus 30 it is 175 तो यह आपका आजाएगा 7 2 za 5 za अब यह कितना हो रहा है देखो यह ध्यान से देखो 22 अब देखो 25 2 za that is 50 53 za 1500 तो यह बन रहा है 22 into 1500 अब 15 2 za 30 3 carry 15 2 za 30 और 3 यह हो गया 3 30 और 2 0 लगा दिये centimeter square यह तो centimeter square में आया इसको कभी meter square में answer comment करना है तो कैसे convert करते हैं centimeter square को meter square में वो भी देख लो तुमको पता है यार एक centimeter में 100 नहीं एक meter में 100 centimeter होते हैं एक meter में 100 centimeter होते हैं सबको पता है into 100 कर दूँगा centimeter square यहां से समझ में आया कि एक meter square में 10 की power 4 centimeter square होते है answer क्या है था 3 3 3 तीन बार 0 centimeter square that is equivalent to 3.3 meter square जिनका answer 3.3 meter square आया है वो भी बिल्कुल सही है सभी ने मचाया होडा है ना तो बढ़ते हैं आगे उसके पहले मैं थोड़ा सा पानी पी लेता हूं है ना यह note कर लो क्या किया यह बास समझ में आई ठीक है तो बर्ड बात का एरिया निकल गया ठीक है करवड सर्फिस इरिया सिलिंडर का प्लस करवड सर्फिस इरिया केवल इतना समझना था अब एक एक प्यारा सा question करते हैं इसको एक लेंथ बतानी है लॉंगेस्ट रॉड की की एक रॉड मेरको कभी क्यूबाइड में रखनी है तो उसकी क्या लेंथ होगी अच्छा वो तो दे रखी है लेंथ दे रखी है यह लेंथ दे रखी है यह 27 मतलब जो रॉड की लेंथ है वो गिवन है question है अरे बहुत ही अब यह लेंथ आफको डे रखी है length of the longest road आपको Qution में दे रखी है तो फिर तो मेरा काम बहुत आसाल हो जाएगा यह तो मेरा काम बहुत आसाल हो जाएगा कैसे समझना length of the longest road मेरको डे रखी ठीक अभी याद लेंथ फ़ लॉंगेस्ट रॉड दे रखिये है ना पूरी पिक्चर क्लियर हो रही है कि लेंथ अपने को लॉंगेस्ट रॉड की दे रखिये है है ना that is equal to that is equal to कितना 27 cm कभी किसी क्यूबॉड में बोलू यार यह उसकी लॉंगेस्ट रॉड अपन इतनी रख सकते हैं तो वह अपन डाइगनल की ही बात कर रहे है मुल्य है इनोने तुमको इंडाइरेकली बता है क्या दे दिया डाइगनल ऑफ्ग्यूबॉड दे दिया ॐंगिस्ट रोड ऐसे डाइगनल ही रख पाऊँगे वही लॉंगश्ट लंथ होती है है ना तो यार वो diagonal की value दे दी इन्होंने 27 इन्होंने length और width भी जो breadth है उसकी वो भी दे दी that is 23 and 10 ओके यह 10 दे दिया और यह 23 दे दिया और length of the longest rod भी दे दिया मतलब diagonal of the cuboid भी दे दिया formula दिमाग में आता है आपने बताया था कि जो diagonal होती है cuboid की that is under root l square plus b square plus h square diagonal दे रखी 27 under root l square l square is what 23 का square b square is what 10 का square h square is what that is h square only निकालना है वो तो इदर square root का हटा है squaring on both side तो यह 27 का square यह 23 का square यह 10 का square यह h square अब 27 का square everybody knows that is 729 23 का square 529 plus 100 plus h square यह 629 जब 729 से जाएगा तो इदर आएगा 100 that is equal to h square तो h की value plus minus 10 आएगी पर height कभी negative में नहीं हो सकती height आगी 10 cm कौनसा option दिख रहा है यह option भी correct है तो diagonal of the cuboid का कभी formula पता था कि under root l square plus b square plus h square कैसे आया feel ले पा रहे हो diagonal imagine करो room में बैठके यह होती है पहले क्या करोगे यह नीचे वाले surface का यह निकाल लोगे that is under root l square plus b square यह वाली जैसे यह a b c यह a b c एक right angle triangle होगा इसको 3D में समझोगे है यहां पर 90 degree का angle होगा तो यह कभी 90 degree का angle है तो यह hypertenous है और hypertenous की value क्या होगी a b square plus b c square मतलब यह जो a c है यह क्या होगया under root l square plus b square अब उसमें यह h add होगा तो यह height बनेगी पूरा field लेना है बच्चा यहां से लेके यहां तक join करोगे तो यह height बनेगी this is your d तो अब a c d यह भी एक right angle triangle है अब a c square plus c d square तो a c की value यह थी इसका square करोगे plus c d square करोगे तब जाके तो diagonal of the cuboid निकलेगा that is a d square a c square कितना होगा that is l square plus b square c d कितना होगा that will be h square तो यह diagonal of the cuboid का formula इस तरीके से under root a square plus b square plus h square निकल के आता है mathematics से हर एक चीज़ का proof होगा है ना तो इस तरीके से इस सवाल को अपन समझ सकते हैं तभी तो cube का diagonal में क्या बोला था root 3a l बराबर b बराबर h सब बराबर हो गए हैना तब मैं बाकी question में calculation नहीं करूँगा किवल तुमको touch दूँगा feel दूँगा ताकि ज्यादा question हम लोग discuss कर पाए अभी इस question की calculation तुम लोग भी कर लेना क्या बोला है देखो एक video को pause करो खुछ से attempt करो यार देखते हैं बन रहा है कि नहीं एक iron pole है consists of a cylinder कोई iron pole है जो की consists of a cylinder of a height 240 cm उस cylinder की height कितनी है 240 cm और उसका base diameter कितना है 26 cm which is surmounted by another cylinder मतलब ऐसा कुछ है डाइग्राम एक cylinder है which is surmounted by another cylinder इस तरीके से है okay find the mass of the pole given that 1 cm3 of iron has approximately 8 gram mass 1 cm3 iron के weight कितना होता है 8 gram 1 cm3 का weight होता है 8 gram एक cm3 का weight तुमको दे रखा है 8 gram तुमको बता ना इस pole का कितना weight होगा ठीक है volume की बात की है यहां पर important क्या है volume की बात की है volume में मैंने बोला तो जब भी combination हो रहा है it is very easy directly we will have to add up volume of cylinder 1 plus volume of cylinder 2 surface area में सोचना पड़ता है volume में कुछ भी सोचने की आविशकता नहीं volume में तो directly volume of छोटा cylinder plus volume of बढ़ा cylinder total volume निकल के आ जाएगा तो volume बात करें अपमान total volume की मैं बात करूँ क्यार यह volume जो है pole का है ना तभी उसी से mass निकलेगा तो total volume of the pole will be what that will be equal to that will be equal to कभी मैं देखूँ तो यह बन रहा है आपका पाई capital R square capital H plus पाई small r square h पाई को common निकालते हैं ओके r square h, r कितना है इसका 13 हो जाएगा आर क्योंकि 26 cm diameter दिये तो 13 cm radius हो जाएगी और इसकी height बड़े वाले की जो height है उसको capital H कह रहे हैं जो radius है उसको capital R कह रहे हैं छोटे वाले की radius को small r कह रहे है height को small h कह रहे है ओके h मैंने ही अपने हिसाब से notation दे दिये ठीक बहुत बढ़िया और क्या बोला है another cylinder उसकी height कितनी है 66 cm है ना और radius कितनी है अरे 10 cm बहुत बढ़िया तो pi r square h that is 13 का square into h h will be 240 plus r square h 100 into 66 10 का square यहां पर देख लो confused हो जाओगी का 100 कैसे लिग दिया 10 का square into 66 तो यह कितना हो गया पाइ 169 into 240 plus 6600 यह तो volume आया इन्होंने बुला एक cm3 का approximately weight है 8 gram यह कितने cm3 क्यूब आगे इतने cm3 क्यूब आगे तो इसका multiplication अब जब मास निकालना है तो मास क्या होगा that will be volume into cost एक cm3 की weight है 8 gram तो 8 gram into pi into 169 into 240 plus 66 double zero ओके कल लोगे solve बिलकुल कल लोगे है ना तो यह आपका gram में आएगा कभी इसको kg में करना है तो जो answer आएगा वो आएगा gram में अब आपको पता है एक kg में 1000 ग्राम होते है तो इसको kg में करना है तो divide by 1000 कर देना यहां पर लिख दता हूँ एक gram 1 by 1000 kg तो एक gram में इतने kg होते हैं है ना 1 upon 1000 kg तो इतने gram में into 1 upon 1000 कर देंगे तो answer kg में आ जाएगा calculation पार्ट एक बहुत volume वाले सवाल बहुत आसान है कुछ सोच नहीं नहीं है जितने भी figure को combine कर रहे है डाइरेक्ली उनका volume निकालेंगे add up करेंगे और फिर वो जो unit दी है मास निकालने की बात की थी बोल रहा था कि एक cm3 का 8 gram मास है तो इतने cm3 का 8 से multiplication कर रहे हैं बढ़ते हैं आगे हैं तो calculation part answer comment करके बताना तो मज़ा आएगा कि आप लोग खुद से कर रहे हैं हो ठीक है थोड़ा सा calculation इसका टफ्स चला जाएगा बागी गबराने की कोई बात ह चला अगला सवाल the decorative block shown in the figure okay यह decorative block जो आपको दिख रहा है figure में is made up of two solid a cube and a hemisphere the base of the block is a cube with age 5 cm यह जो block का base है वो cube से बनावा है जिसकी age आपको दे रखी है side आपको दे रखी है 5 cm उसके ऊपर क्या लगा रखा है एक hemisphere लगा रखा है है ना इस तरीके से hemisphere fixed on the top of on the top of a diameter of 4.2 cm then find the total surface area of the block अब देखो total surface area की बात कर रहे तो इस question को अपन directly नहीं कर सकते है volume की बात करता तो volume of q plus volume of hemisphere directly add up जितने भी figure को combine कर रहे है पर surface area में important है यह जो joining वाला जोइनिंग वाला portion है यह है यहां पर सोचना रहेगा तुम बाकी सब तो कल लोगे पर जोइनिंग वाले को रहने दो बाकी सब में क्या है बही टॉप पे जोइनिंग हुई है तो टॉप वाले square को छोड़के बाकी कितने बचे 5 square तो 5 a square तो मैं लिखी दूँगा कि 5 a square इस से देखें तो इसा कुछ है एक square है फिर एक circle है अपने को लेना है यह वाला portion अपने को लेना है यह वाला portion एक square में से circle को minus करना है मतलब a square में से pi r square को minus करना है अराम अराम से समझो उपर को देखो top surface जहां पे hemisphere को रखा है a square होगा square का area उसमें से circle के area को minus कर दोगे तभी यह बचावर जो portion है इसका area आजाएगा जो बचावर portion है इसका area आजाएगा यह वाले का area आजाएगा और उसके बाद यह जो curved surface area है इस hemisphere का यह भी तो surface area में count होगा जो joining में मतलब hemisphere और cube का जो common part है बस उसको neglect करना है बागी तो सब add up होगा तो यह यह वाला portion जहां पर join किया है hemisphere को उसको neglect कर दिया that is a square minus pi r square अब इसमें अपन 2 pi r square और add करेंगे क्यों 2 pi r square अरे यह curved surface area यह curved surface area को भूल गई क्या यह curved surface area यह वाला that is 2 pi r square तो यह अपना आ जाएगा total surface area बताना कितने बच्चों ने यही लिखाता और इसी तरीके से लिखाता and now that will be 6a square plus pi r square 6a square plus pi r square a कितना है 5 तो 6 x 25 plus pi कितना लेना है 22 upon 7 into radius कितनी लेना है diameter 4.2 है तो यह हो जाएगी 2.1 x 2.1 0.3 answer calculation पार्ट है 150 plus यह कितना हो जाएगा 6.6 x 2.1 solve करोगे answer आएगा centimeter square में radius क्योंकि diameter दीती 4.2 उसका आदा होता है radius 2.1 यह लेती है तो calculation है आखरी में answer आप लोग निकाल लोगे feel आया surface area में जब joining होती है तो वो वाला area आपको हटाना रहता है किसी वो joining वाला तो अंदर चला गया फिर वो area तो occupy करेगा नहीं diagram तो बस बाकी के area की बात कर रहे है curved surface area of hemisphere उपर से यह तो पूरा आएगा यह वाला portion नीचे 5 wall तो आएगी 5a square जो टॉप में जहाँ joining हुई है वहाँ a square में से pi r square को minus कर देंगे तो यह वाला portion निकल के आ जाए यह जिसको चमक रहा होगा उसको यह chapter का feel आ चुका है है अब कोई सावी सवाल आ जाएगा वो कर लेगा अब वो नहीं घबराएगा यह shaded portion हमारा required area होगा उपर की बात करें यह top की बात कर रहा हो मैं top को imagine कर पा रहे हो ना तुम लोग हमिस्वेर का जो top होता है वो circle होता है वो circle को बना दिया square का माला cube का top square होता है तू उसको ऐसे imagine करो 3D रहा है चला बड़े आगे हाँ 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 a solid is composed of a cylinder with a hemisphere end if the whole length of the solid is 104 and the radius of each hemisphere end is 7 cm क्या बोला है दोनों end पर hemisphere है तो पहले यह example जो आपने समझाया था हमको उसका ही question आ गया इस तरीके से है ना तो क्या कह रहा है total length दे दी है that is 104 cm ओके radius दे दी है that is 7 cm cost बताने polishing करने की surface को तो जब joining होई तो यार यह वाला portion और यह वाला portion खतम हो गया मतलब curved surface area of cylinder plus curved surface area of this two hemisphere मलब इसके total surface area की बात करें तो वह होगा CSA of cylinder है ना plus two times CSA of hemisphere यह तो पहला वाली है है ना तो CSA of cylinder कितना है 2 pi r h plus 2 into 2 pi r square तो that will be 2 pi r h plus 4 pi r square देखे ध्यान से तो यह 104 तूरी हाइट है तो यह देखो hemisphere का यह साथ होता है तो यह भी साथ होता है इसी तरीके से यह साथ है तो यह भी साथ है तो 104 में से यह साथ और यह साथ 14 हो जाएंगे तो यह बचावा portion कितना होगा 14 अगें उसी तरीके से 2 into 22 upon 7 रेडियस कितनी है रेडियस 7 है इन्टू 1 0 4 7 से 7 कैंसल यह आपका आया 44 into 104 चलो इसका 754 4576 अब क्या कह रहा है यहां पर देखना 4576 यह तो क्या हो गया इसका टूटल सर्फेस एरिया वह ये portion का अपन ने 2 pi r common लिया h plus 2 r बचा इस तरीके से किया fall लो गया है ना अब यहां तक तो अपने को कोई दिक्कत है नहीं अब यह क्या किरा है 2 रूपे per decimeter square मतलब cost क्या है polishing की 2 रूपे per decimeter square तो यह decimeter क्या है 1 decimeter में बच्चा 10 cm होते हैं तो 1 decimeter square में मतलब करा क्या 1 into 1 कर दिया 1 decimeter into 1 decimeter यही तो किया है 1 decimeter into 1 decimeter वही होता है 1 decimeter square 1 decimeter में 10 cm होते हैं इसमें भी 10 cm होंगे तो यह बन गया 100 cm square आंसर क्या आया था 4576 cm square इसको decimeter square में करेंगे तो डिवाइड बाइ 100 तो 45.76 decimeter square अब इदोंने बोला एक decimeter square की cost कितने रुपे हैं? दो रुपे हैं शायर दो रुपे हैं पर decimeter square की cost तो इतने decimeter square की cost कितनी होगी? 45.76 decimeter square की cost कितनी होगी? 2 x 45.76 कर दिया 12, 1 carry 15, 1 carry 11, 1 carry 91.52 रुपेज रुपेज 91.52 I hope everyone is getting the same answer कोई confusion नहीं किसी भी तरह का कोई doubt नहीं होना चाहिए 91.52 तो यार यह unit का conversion कैसे कर रहे यह समझना था formula कैसे लगा रहे यह समझना था surface area वाला feel तो आगया जब join करते हैं तो joining वाले area को eliminate करना रहता है तो कर दिया और answer तक पहुँच गया last question आज की class का homework दे दे क्या? यार यह question तो homework दे ही सकते हैं homework homework question है मचा के आना कुछ नहीं है बच्चा इस chapter में बस question की practice करो मैं और कराऊंगा one shot भी आएंगे revision भी आएंगे exam तक ऐसे ही मन लगा के पढ़ते रहना मचाना है क्योंकि है ना तो बस अराम से सवाल को पढ़ो एक pan stand क्यूबोईड शेप का जिसमें चार कॉनिकल डिप्रेशन है okay the dimension of the क्यूबोईड आर 15 by 10 by 3.5 LbH की value देदी radius of each of the depression is this और depth देदी volume बताना है वुड का एंटार स्थेंड में तो volume निकालना है कि कितनी लखडी लगेगी तो बस ये कॉनिकल डिप्रेशन वाला क्यों हट जाएगा क्यों मैं फे चमक्या चमक्या हिंट क्यों देदी सर चलिये the struggle you are in today is developing the strength for tomorrow बच्चा आज महनत करोगे तो कल मजे करोगे और आज मकारी करोगे तो कल पचता होगे thank you so much मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में तब तक के लिए मन लगा के पढ़ाई करते रहो और मचाते रहो bye bye take care पढ़ाई करते रहें all the very best